हाँ जी, तो अगर आप लोग दिल्ली university entrance test दिए हो तो फाइनली आप लोग की जो answer key है वो रिलीज हो गई है एंड जो आप लोग की प्रोविजनल answer key है वही रिलीज हो गई है। तो अगर हम लोग बात करें तो आप लोग वेबसाइट पे जाके चेकआउट कर सकते हो एंड मे भी आप लोग की वेबसाइट वगैरह अच्छे से काम नहीं करे, ओपन वगैरह नहीं हुए, तो अभी बहुत सारे स्टूडेंट वगैरह लॉगिन कर रहे होंगे, that's why आप लोग की ये प्रॉब्लम अकर हो रही होगी। तो आप लोग इनकॉग्निटो मोड में ओपन कर सकते हो या फिर अपने ब्राउजर वगैरह चेंज करके ओपन कर सकते हो, या फिर टाइम टू टाइम आप लोग उसे ओपन करने की कोशिश करोगे तो जो आपकी वेबसाइट है वो भी ओपन हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट बात करें कि आप लोग की जो answer key की लास्ट डेट है आप लोग उसे चैलेंज करने की, तो उसकी डेट इन्होंने दे रखी है इलेवेंथ नवंबर। तो इलेवेंथ नवंबर फाइव पी एम तक आप लोग answer key चैलेंज कर सकते हो। अगर आप लोग को लगता है कि कोई answer key में आप लोग की मिस्टेक है एंड उन्होंने उसे गलत कर दी तो आप लोग उसे चैलेंज भी कर सकते हो। एंड आप लोग को पता होगा अगर आप लोग चैलेंज करोगे तो 200 पर क्वेश्चन आपको देने होंगे। एंड अगर हम लोग बात करें जब आप लोग चैलेंज करोगे तो उसकी जो पेमेंट की डेट है उसकी डेट इन्होंने दे रखी है इलेवेंथ नवंबर ही, बट 11:50 पी एम तक आप लोग पेमेंट कर सकते हो। उसके बाद नीचे इन्होंने प्रोसीजर भी दे रखा है कैसे आपको चैलेंज करना है। ऊपर जो आपको लिंक्स हो रही होगी इसी पे आपको क्लिक करना है, इससे आप लोग डायरेक्टली जाके कर सकते हो। जैसे ही लिंक पे आओगे फिर आपको लॉगिन वगैरह कर लेनी है, फिर यहाँ आपको answer key शो हो जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ से आपको अपनी subject, question ID, option ID, nature of challenge, remarks, reference file, ये सारे जितने भी हैं ये सारे आपको अपलोड करने होंगे। एंड जैसे ही आप लोग इसे अपलोड कर दोगे फिर click here to pay online आपको शो हो जाएगा। जस्ट इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करोगे तो जो आपकी answer key चैलेंज है वो सबमिट हो जाएगी। तो I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। एंड अभी आपको वेट करना है इनकी फाइनल answer key का, जिस, जिसको आप लोग रिजल्ट भी बोल सकते हो। तो अभी आपको फाइनल रिजल्ट का वेट करना है। एंड अगर हम लोग उसकी एक्सपेक्टेड डेट की बात करके कब तक आ सकती है तो वन वीक आप लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हो कि वन वीक में आपकी जो answer key होगी वो रिलीज हो जाएगी फाइनल answer key. तो I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। कोई इसके रिगार्डिंग डाउट है तो आप लोग कमेंट भी कर सकते हो।